आगे बढ़ते हैं। अगला श्लोक है, शस्त्रहता नहि रिपवो भवन्ति, प्रज्ञाहतास्तु रिपवः सुहता भवन्ति। शस्त्रं निहन्ति पुरुषस्य शरीरमेकं, प्रज्ञाकुलं च विभवं च यशश्च हन्ति। शस्त्र हता शस्त्रेण हता इति शस्त्रहता, तृतीय तत्पुरुष समास। हता शब्द कैसे बनता है? हन धातु है, त प्रत्यय है और स्त्रीलिंग का यह रूप है। तो इस तरह से बन जाता है हन। हन का मतलब होता है मारना। तो शस्त्र हता, शस्त्र से मारे गए। न अव्यय पद है, निषेधवाचक अव्यय पद है। इसका तात्पर्य होता है नहीं ही, यह निश्चयवाचक अव्यय पद है। हता, हन धातु अक्त प्रत्यय, स्त्रीलिंग का यह रूप है। मारे गए। रिपवो, रिपवो भवंती, यहां पर संधि ध्यान दीजिएगा, यहां पर संधि है, संधि अलग करेंगे, रिपवो भवंती में से संधि अलग करेंगे तो रूप बनेगा रिपवः धन भवंती। यहां पर विसर्ग संधि का प्रयोग हुआ है। रिपवः शब्द कैसे बनता है? रिपु, रिपु अर्थात शत्रु, इसका रिपु शब्द का प्रथम विभक्ति बहुवचन का यह रूप है। रिपुः रिपु रिपवः, जैसे गुरु गुरु गुरवः, उसी तरह से रिपुः रिपु रिपवः। तो रिपवः भवन्ति शत्रु बहुवचन, भवन्ति भूधातु लट लकार प्रथम पुरुष बहुवचन का यह रूप है और इसका तात्पर्य होता है होते हैं। प्रज्ञाहतास्तु रिपवः, प्रज्ञा अर्थात बुद्धि, प्रज्ञाहताः धन तु रिपुवः, प्रज्ञाहतास्तु रिपुवः अर्थात प्रज्ञाहताः, यहां पर विसर्ग संधि का प्रयोग हुआ। सुहता भवंती, सु मतलब अच्छी तरह से, यह उपसर्ग है। सुहता शब्द कैसे बनता है? सु उपसर्ग है, हन धातु है, अक्त प्रत्यय है, स्त्रीलिंग का यह रूप है। तो अच्छी तरह से मारे गए। भवंती भूधातु लट लकार प्रथम पुरुष बहुवचन का रूप है, इसका तात्पर्य होता है होते हैं।
शस्त्रम निहंति पुरुषस्य शरीरमेकम। शरीर में कम कैसे बना? शरीरम धन एकम इति शरीरमेकम व्यंजन संधि। कुलंच कुलम धन च व्यंजन संधि। विभवंच विभवम धन च व्यंजन संधि। यशश्च यशः धन च इति यशश्च यह विसर्ग संधि का रूप हुआ। तो इस तरह से जो श्लोक में विभिन्न कठिन पद आए थे, उन पदों को हमने अलग किया और उनके अर्थ भी हमने देखा। आइए अब इसके अर्थ, श्लोक का अर्थ समझने का प्रयास करते हैं। शस्त्र हता, शस्त्रेण हता इति शस्त्रता, शस्त्र से मारे गए। न मतलब नहीं, ही का मतलब होता है यह निश्चयवाचक अव्यय पद है। हता मरते हैं। रिपवः शत्रुगण भवंती, अर्थात शस्त्रों से मारे गए शत्रु नहीं मरते हैं। शस्त्रों से यदि किसी शत्रु को मारा जाए तो केवल वह शस्त्र से मरने वाला शत्रु ही मरेगा। शत्रुता या शत्रु के जो परिजन जो उस रण में नहीं है वे मरेंगे क्या? नहीं। इसलिए कहा गया शस्त्र हता नहीं हता रिपवो भवंती, अर्थात शस्त्रों से मारे गए शत्रु नहीं मरते हैं। प्रज्ञा हतास्तु रिपवः सुहता भवंती, किंतु उस शत्रु को शस्त्र से मारने की अपेक्षा यदि प्रज्ञा बल से या बुद्धि बल से मारा जाए, अर्थात बुद्धि से उसे परास्त किया जाए, तब क्या होगा? रिपवः सुहता भवंती, तब वो शत्रु जो है वह वास्तव में मर जाता है, अर्थात शत्रुता ही मर जाती है। तो मारना किसको है? शत्रु को मारना है कि शत्रुता को मारना है? शत्रु को मारेंगे तो और शत्रु उत्पन्न होंगे, लेकिन यदि कोई व्यक्ति है और उसको हमको मारना है, वह शत्रु है, तो शत्रु को मारने की अपेक्षा शत्रुता को मारना ज्यादा उचित है। ऐसा करने से कोई शत्रु उत्पन्न नहीं होगा, अपितु जो शत्रु है वह भी अब शत्रु नहीं रहेगा, अर्थात शत्रु तो मर जाएगा। कैसे मर जाएगा? शत्रुता नहीं रहने से शत्रु भाव मर गया। तो इसलिए कहा गया शस्त्र हता नहीं हता रिपवो भवंतु, शस्त्रों से मारे गए शत्रु नहीं मरते हैं, परंतु प्रज्ञा हता बुद्धि बलेन हता, प्रज्ञा का तात्पर्य होता है बुद्धि, तो बुद्धि से मारे गए रिपवः शत्रु सुहता भवंती, वास्तव में या कहें कि अच्छी तरह से मारे जाते हैं। शस्त्रम निहंति, शस्त्र से निहंति मारे गए, पुरुषस्य शरीर में कम, शस्त्र से यदि किसी व्यक्ति को मारते हैं तो हम केवल उसके शरीर मात्र को मारते हैं, प्रज्ञा और बुद्धि से यदि मारते हैं तब कुलम च उसके वंश या कुल, विभवम अर्थात उसके वैभव, यशः और उसके यश आदि सब कुछ नष्ट हो जाता है। अर्थात किसी शत्रु को मारने का साधन क्या होना चाहिए? शस्त्र नहीं होना चाहिए, अपितु बुद्धि होना चाहिए, प्रज्ञा होना चाहिए। श्लोक का अर्थ देखते हैं एक बार। शस्त्र हता नहीं हता रिपवो भवंती, शस्त्रों से मारे गए शत्रु नहीं मरते हैं। प्रज्ञा हतास्तु रिपवः सुहता भवंती, परंतु बुद्धि से मारे गए शत्रु वास्तव में मारे जाते हैं। शस्त्रम निहंति पुरुषस्य शरीर में कम, शस्त्र से तो शत्रु का केवल शरीर ही मारा जा सकता है, नष्ट किया जा सकता है। प्रज्ञा, प्रज्ञा बल से, बुद्धि बल से कुलम च विभवंच यशश्च हंति, प्रज्ञा के बल से, बुद्धि के बल से उसका वंश, कुल, वैभव, यश, कीर्ति आदि सब कुछ नष्ट हो जाते हैं। अस्मिन्, हाँ, इस श्लोक से संबंधित कुछ प्रश्न पूछे जा सकते हैं, जैसे कीर्ति इति पदस्य पर्याय पदम अस्मिन् श्लोके किम पदम प्रयुक्तम? उत्तर क्या होगा? हाँ, बिल्कुल सही। कीर्ति इति पदस्य पर्याय पदम अस्मिन् श्लोके प्रयुक्त पदम अस्ति यशः। इसी तरह से बुद्धि, बुद्धि इति पदस्य पर्याय पदम अस्मिन् श्लोके किम पदम प्रयुक्तम? तो बुद्धि है इति पदस्य पर्याय पदम अस्मिन् श्लोके प्रयुक्त पदम अस्ति प्रज्ञा। मित्राणि इति पदस्य विलोम पदम अस्मिन् श्लोके किम पदम प्रयुक्तम? मित्र का विलोम क्या है, क्या होता है? मित्र का विलोम होता है शत्रु। तो शत्रु के अर्थ वाला कोई शब्द इस श्लोक में प्रयुक्त हुआ है क्या? हाँ, हुआ है। कौन सा शब्द है? हाँ, रिपवः। तो उत्तर बन जाएगा आपसे, बिल्कुल। तो मित्राणि इति पदस्य विपर्यय पदम अस्मिन् श्लोके प्रयुक्त पदम अस्ति रिपवः।
तो इस तरह से श्लोक से संबंधित जो विभिन्न प्रश्न पूछे जाएंगे इनका उत्तर आप भली भांति दे सकते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला श्लोक है, दिनान्ते पिबेत दुग्धम निशान्ते च पिबेत पयः भोजनान्ते पिबेत तक्रम किं वैद्यस्य प्रयोजनम। दिनान्ते, दिन धन अन्ते इति दिनान्ते, यहाँ पर दीर्घ स्वर संधि का प्रयोग हुआ है। आ, सामासिक पद भी है यह। दीनस्य अन्ते इति दीनान्ते, षष्ठी तत्पुरुष समास। पिबेत, पीब धातु है और विधिलिंग लकार, प्रथम पुरुष एक वचन का यह रूप है और इसका तात्पर्य होता है, पीब का मतलब होता है पीना, पा, पा धातु और उसका रूप बनता है पीब। तो पा धातु विधिलिंग लकार प्रथम पुरुष बहुवचन का यह रूप है और इसका तात्पर्य होता है पीना चाहिए। दुग्धम, दुग, दुग्ध मूल शब्द है, दूध को यहाँ पर द्वितीय विभक्ति आ, एक वचन का यह रूप है दुग्धम, कर्मकारक। दिवस के अंत में, दिनांते मतलब दिवस के अंत में, पिबेत मतलब पीना चाहिए, दुग्धम मतलब दूध को, अर्थात दिवस के अंत में अर्थात सायंकाल दूध पीना चाहिए। निशांते च पिबेत पयः, और निशांते यह शब्द कैसे बना? निशाधन अंते इति निशांते, दीर्घ स्वर संधि का प्रयोग है, यह भी सामासिक पद है, समास अलग करें। निशायाह अंते इति निशांते, रात्रि के अंत में षष्ठी तत्पुरुष समास का प्रयोग हुआ है। च यह अव्यय पद है, आ, संयोजक अव्यय पद है, आ, इसका तात्पर्य होता है और। पिबेत पा धातु, इसका रूप बनता है पिब, विधिलिंग लकार, प्रथम पुरुष एक वचन का यह रूप है और इसका तात्पर्य होता है पीना चाहिए। पयः, पयः का तात्पर्य होता है जलम या जल, पानी। तो निशांते च पिबेत पयः, और रात्रि के अंत में पीना चाहिए। क्या पीना चाहिए? पयः, जल पीना चाहिए। शाम के समय दूध पीना चाहिए। दिनांते पिबेत दुग्धम, शाम के समय हमें दूध पीना चाहिए। और निशांते च पिबेत पयः, और रात्रि का जैसे अवसान होता है, रात्रि जब समाप्त होती है और सुबह होता है, प्रातः होता है, तो जैसे ही हम सभी रात में सोते हैं और सुबह जैसे ही हम उठते हैं उस समय हमें क्या करना चाहिए? जल पीना चाहिए। इसे ही ऊषा पान कहा जाता है।
उषा काल कहते हैं। उषा काल किस समय को कहा जाता है? जब दिवस रात्रि का अवसान होता है और दिवस का उत्थान होता है, वह समय कहलाता है उषा काल। तो इस समय में क्या करना चाहिए? जल पीना चाहिए। इसी को कहा जाता है उषा पान करना। आप सभी जल पीते हैं ना? जैसे सुबह, रात्रि में जब सोते हैं, सुबह उठते हैं, तो जैसे ही आप उठते हैं सबसे पहले आपको क्या करना चाहिए? जल पीना चाहिए। क्यों? आगे कारण बताया गया है। भोजनान्ते पिबेत तक्रम, भोजनस्य अन्ते इति भोजनान्ते, यहाँ दीर्घ स्वर संधि का प्रयोग हुआ है। आ, भोजनस्य अन्ते, यहाँ षष्ठी तत्पुरुष समास का प्रयोग हुआ। भोजन धन अन्ते, यहाँ दीर्घ स्वर संधि का प्रयोग। देखिए इन शब्दों में चाहे निशांते, दिनांते, भोजनांते, इन पदों में संधि भी है और समास भी है। संस्कृत में बहुत से शब्द ऐसे होते हैं जिनमें संधियां भी होती हैं और समास भी होता है। तो ये शब्द इसी तरह के हैं जिनमें संधि भी है और समास भी है। आपको संधि विच्छेद करने के लिए कहा जा सकता है इन शब्दों का, साथ ही इन शब्दों का समास विग्रह भी करने के लिए कहा जा सकता है। तो भोजनस्य अन्ते ये समास विग्रह का रूप होगा। भोजन धन अन्ते, जब धन का चिन्ह लगाते हैं वहां क्या होता है? संधि होती है। संधि में धन का चिन्ह लगता है, समास में धन का चिन्ह का प्रयोग नहीं किया जाता है। इन चीजों का आपको ध्यान रखना है। तो भोजनान्ते, भोजन के अंत में अर्थात भोजन करने के उपरांत, पिबेत तक्रम अर्थात तक्र या छाछ या मठा पीना चाहिए। किम वैद्यस्य प्रयोजनम, यदि कोई व्यक्ति ऐसा करता है तब उसका शरीर जो है निरोग होता है, और जब व्यक्ति निरोग होता है तब उसे वैद्य चिकित्सक के पास जाने की आवश्यकता होगी क्या? नहीं होगी ना। हाँ, तो किम वैद्य इसलिए लिखा है किम वैद्य से प्रयोजनम। यदि कोई व्यक्ति दिनांते पिबेत दुग्धम, दिवस के अंत में दूध पीता है, निशांते च पिबेत पयः, और रात्रि के अंत में वह जल पीता है, भोजनांते पिबेत तक्रम, और भोजन के अंत में छाछ या मठा पीता है। किम वैद्य से ऐसा करने से वैद्य की आवश्यकता नहीं है। तो दिवस के अंत में दूध पीना चाहिए, रात्रि के अंत में अर्थात सुबह सुबह जल पीना चाहिए, भोजन के अंत में छाछ या मठा पीना चाहिए। किम वैद्य से प्रयोजनम, ऐसा करने से वैद्य की आवश्यकता नहीं होती है। श्लोक से संबंधित कुछ प्रश्न पूछे जा सकते हैं, जैसे दिवसः। दिवसः इति पदस्य पर्यायपदम् अस्मिन् श्लोके किं पदं प्रयुक्तं? तो दिवसः इति पदस्य पर्यायपदं प्रयुक्त पदम् अस्ति दिनम। निशा इति पदस्य विपर्यय पदम अस्मिन् श्लोके किं पदं प्रयुक्तम? निशा का तात्पर्य होता है रात्रि। इसका पर्याय भी पूछा जा सकता है, विलोम भी पूछा। अभी क्या पूछा गया है? विपर्य अर्थात विलोम पद पूछा गया है। तो निशा इति पदस्य विपर्यय पदम अस्मिन् श्लोके प्रयुक्त पदम अस्ति दिनम। इसी तरह से पयः, पयः किसको कहा जाता है? पयः इति पदस्य पर्याय पदम लिखत, ये कह दिया गया, तब क्या लिखेंगे? पयः इति पदस्य पर्याय पदम अस्ति जलम। चिकित्सकः या चिकित्सकस्य इति पदस्य पर्याय पदम अस्मिन् श्लोके किं पदम प्रयुक्तम? तो चिकित्सकस्य इति पदस्य पर्याय पदम अस्मिन् श्लोके प्रयुक्त पदम अस्ति वैद्यस्य। तो इस तरह से कुछ प्रश्न हैं जो पूछे जा सकते हैं, जिनको आपको उत्तर आ, जब इस तरह से आप अध्ययन कर लिए हैं, समझ लिए हैं, तो निश्चित रूप से आप देने में समर्थ हो सकते हैं। आगे बढ़ते हैं। आचार्यात् पादमादत्ते पादं शिष्यः स्वमेधया, कालेन पादमादत्ते पादं स ब्रह्मचारिभिः। व्यक्ति सीखता है। जैसे हम किसी बच्चे की बात करते हैं जो विद्यालय में आता है, उस बच्चे की बात करते हैं, प्रायः यह अवधारणा होती है कि शिक्षक बच्चों को सिखाते हैं। क्या सारी बातें शिक्षक बच्चों को सिखाते हैं? बच्चा अपने से कुछ नहीं सीखता है? बच्चा भी सीखता है। कहाँ से सीखता है? बच्चा जब विद्यालय आता है तब तक कुछ न कुछ चीज़ों को वह सीख जाता है। चलना सीख जाता है, बोलना सीख जाता है, साथियों के साथ चलना सीख जाता है, साथियों के साथ व्यवहार करना सीख, तो इस तरह से बहुत सारी चीज़ों को वह सीख जाता है। तो जब विद्यालय में आता है बच्चा, तब आचार्य से भी वह सीखता है, कुछ चीज़ों को अपने शिष्यों के साथ भी सीखता है, और कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं जिनको व्यक्ति का अनुभव उसे सिखा देता है। तो सीखना तरह-तरह का होता है।
तो किस किस प्रकार से व्यक्ति सीखता है, इसके बारे में इस श्लोक में बताया गया है। आचार्यात पादमादत्ते, आचार्यात धन पादम धन आदत्ते, ये संधि विच्छेद होगा। आचार्यात धन पादम, यहाँ पर व्यंजन संधि का प्रयोग हुआ। पादम धन आदत्ते, यहाँ भी व्यंजन संधि का प्रयोग हुआ। इसी तरह से नीचे की पंक्ति में हम देखें, पादमादत्ते, पादम धन आदत्ते, व्यंजन संधि का प्रयोग हुआ। पादम, पादम का मतलब होता है एक तो पैर होता है और दूसरा होता है भाग या हिस्सा या अंश। तो आचार्यात पादम आदत्ते, आदत्ते मतलब लेता है या सीखता है, दत्ते मतलब देता है, आदत्ते मतलब लेता है, लेता है या सीखता है। आचार्यात, आचार्य मूल शब्द है, पंचमी विभक्ति एक वचन का यह रूप है और इसका तात्पर्य होता है आचार्य से। देखिए किसकी बात की जा रही है, शिष्य की बात की जा रही है। तो आचार्यात पादम आदत्ते शिष्य, आचार्य से शिष्य जो है पाद अर्थात एक भाग, पाद कहते हैं चतुर्थांश को। आ, यदि हम एक, एक के बाद आधा कहें या एक को हम चार भागों में बांटें, एक को जब चार भागों में बांटें तो जो चतुर्थांश होता है वो उसको कहा जाता है पाद। तो आचार्यात पादम आदत्ते शिष्य, शिष्य अपने जीवन में जितनी चीजों को सीखता है उनमें से एक भाग को अर्थात चौथाई हिस्सा को, चतुर्थांश को अपने आचार्य से सीखता है। पादम शिष्य स्वमेधया, स्वमेधया, स्व मतलब होता है अपना या अपनी, मेधा, मेधया शब्द कैसे बनता है, मेधा शब्द है, तृतीय विभक्ति एक वचन का यह रूप है और मेधा का तात्पर्य होता है बुद्धि। तो मेधया का तात्पर्य क्या हुआ, बुद्धि से। स्वमेधया का तात्पर्य क्या हुआ, अपनी बुद्धि से। पादम शिष्य स्वमेधया, तो एक भाग वह आचार्य से सीखता है और एक भाग को वह अपनी बुद्धि से सीखता है। कालेन, काल मूल शब्द है, तृतीय विभक्ति एक वचन का यह रूप है और इसका तात्पर्य होता है काल से। काल अर्थात समय, तो कालेन व समयेन, कालेन पादम आदत्ते और समय से अर्थात अपने अनुभव से।
आदत्ते सीखता है किसको? एक भाग को। पादम स ब्रह्मचारी भी है, और जो ब्रह्मचारी भी है अर्थात जो सहपाठी होते हैं उन्हें कहा गया है। जो सहपाठियों से वह शिष्य एक भाग को सीखता है, तो एक भाग को वह आचार्य से सीखता है, एक भाग को अपनी बुद्धि से सीखता है, और एक भाग को उसे समय सिखा देता है, और एक भाग को वह अपने सहपाठियों से सीखता है। तो इस तरह से वो व्यक्ति का जीवन सीखना जो है वह पूर्ण होता है, और यह सीखना जो है वह जीवन पर्यंत चलता है, क्योंकि समय जो सिखाता है वह गति, उस समय की गति जो है व्यक्ति के साथ साथ चलते रहती है। जब तक व्यक्ति रहता है तब तक समय उसके साथ चलता है। तो आचार्यात पाद मादत्ते, शिष्य अपने जीवन का एक भाग अपने आचार्य से अर्थात गुरु से सीखता है। पादम शिष्या स्वमेधया, एक भाग अपनी बुद्धि से सीखता है। कालेन पादमादत्ते, और एक भाग वह समय से सीखता है। पादम स ब्रह्मचारी भी, और एक भाग वह अपने सहपाठियों से सीखता है। स ब्रह्मचारी भी, तो ब्रह्मचारी शब्द है, स उपसर्ग लगा हुआ है इसमें, तृतीय विभक्ति बहुवचन का यह रूप है। तो अपने स ब्रह्मचारी भी हो मतलब अपने सहपाठियों से साथ जो पढ़ रहे हैं, साथ जो पढ़ने वाले विद्यार्थीगण हैं, उनसे वह सीखता है। प्यारे बच्चों, इस श्लोक में शिष्य यह कर्ता पद है। शिष्य इति कर्ता पदस्य कृते अस्मिन् श्लोके किम क्रियापदम प्रयुक्तम, ऐसा प्रश्न पूछा जा सकता है। अर्थात शिष्य यह कर्ता पद है, इसके लिए कौन से क्रियापद का प्रयोग इस श्लोक में किया गया है, यह प्रश्न है। तो कौन सा क्रियापद है? बिल्कुल सही, आदत्ते। तो शिष्य इति कर्ता पदस्य क्रियापदम अस्मिन् श्लोके प्रयुक्तम पदम अस्ति आदत्ते। आदत्ते इति क्रियापदम अस्ति। अस्य पदस्य विलोम पदम किम? तो आदत्ते यह क्रियापद है, इसका विलोम क्या होगा? आदत्ते मतलब लेता है या सीखता है। तो देखिए, जैसे हम गच्छति और आगच्छति, गच्छति मतलब होता है जाना, जाता है, और आगच्छति मतलब आता है। तो यहाँ पर आदत्ते मतलब लेता है, तो इसका विलोम क्या हो जाएगा? आ को हटा दीजिए तो विलोम हो जाएगा। तो आदत्ते इति पदस्य विलोम पदम दत्ते भविष्यति, ऐसा कर दीजिए, हो गया।
इसी तरह से चतुर्थांशम अस्मिन् अर्थे या अस्मिन् पदस्य पर्याय पदम अस्मिन् श्लोके प्रयुक्त पदम अस्ति पादम। बुद्धया, बुद्धया इति पदस्य पर्याय पदम अस्मिन् श्लोके किं पदम प्रयुक्तम? बुद्धया इति पदस्य पर्याय पदम अस्मिन् श्लोके प्रयुक्त पदम अस्ति मेधया। क्यों? क्योंकि मेधा का तात्पर्य होता है बुद्धि। तो इस तरह से जब हम श्लोक को भली भांति समझ जाते हैं, अच्छा, कभी-कभी विभिन्न परीक्षाओं में किसी अंश को पूछा जा सकता है, जैसे पादम शिष्य स्वमेधया इतना दे दिया, अब इसका अर्थ लिखने के लिए कहा जाए तो क्या लिखेंगे अर्थ? तो शिष्य जो है अपनी बुद्धि से एक भाग को सीखता है, इस तरह से इसका उत्तर देना है। तो इस तरह से श्लोक के आधार पर जो विभिन्न प्रश्न पूछे जाएंगे, जब हम श्लोक को भली भांति समझ जाते हैं, उनके विभिन्न पदों को समझ जाते हैं, उनके अर्थ को समझ जाते हैं, तब निश्चित रूप से ऐसे जो प्रश्न पूछे जाते हैं इनके उत्तर देने में हम समर्थ हो सकते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला श्लोक है, नास्ति विद्या समं चक्षुः, नास्ति सत्य समं तपः, नास्ति राग समं दुःखम, नास्ति त्याग समं सुखम। नास्ति न धन अस्ति इति नास्ति, यह दीर्घ स्वर संधि, यह यहाँ क्या होगा? दीर्घ स्वर संधि है। विद्या समम, विद्यया समम, विद्या के समान। चक्षु, चक्षु इति नेत्र, नास्ति पुनः न धन अस्ति, नास्ति दीर्घ स्वर संधि। सत्य समम, सत्य के समान। तपः तप या तपस्या। नास्ति राग समम दुखम, नास्ति न धन अस्ति, राग, राग कहते हैं मोह को। दुखम, राग समम दुखम, मोह के समान दुख नहीं है। नास्ति न धन अस्ति दीर्घ स्वर संधि। त्याग समम, त्याग के समान। सुखम सुख। देखिए बहुत सरल श्लोक है, लेकिन सरल बातों में बहुत महत्वपूर्ण बातें श्लोक में बताई गई बताई गई हैं। नास्ति विद्या समम चक्षुः, विद्या के समान नेत्र नहीं है। अर्थात यदि आपके पास विद्या है, नेत्र हो या ना हो, विद्या यदि है आपके पास तो आपको निश्चित रूप से विश्व में आपकी पूजा की जाएगी। अर्थात विद्या रूपी नेत्र से आप सब कुछ देख सकते हैं, सब कुछ पा सकते पा सकते हैं। इसलिए कहा गया है, नास्ति विद्या समम चक्षुः, विद्या के समान आँख नहीं है। नास्ति सत्य समम तपः, आप चाहे कितने धनवान हो जाएँ, कितने ऊँचे पद में पहुँच जाए, लेकिन यदि आप सत्याचरण नहीं करते हैं तब वो सब व्यर्थ है। इसलिए कहा गया नास्ति सत्य समम तपः, सत्य के समान तप नहीं है। अर्थात सत्य का रास्ता जो होता है यह बहुत सीधा और सरल होता है, और जो सीधा होता है, जो सरल होता है, इस मार्ग पर चलना ही बहुत कठिन होता है। इस मार्ग पर चलना किसी तपस्या से कम नहीं है। इसलिए कहा गया नास्ति सत्य समम तपः, सत्य के समान तप नहीं है। नास्ति राग समम दुखम, और राग अर्थात मोह, यदि हम किसी से लगाव करते हैं, लगाव रखते हैं, जब हम लगाव रखते हैं तभी और उस अपेक्षा की पूर्ति नहीं होती है तब हमें दुख होता है। अर्थात किसी वस्तु से या किसी व्यक्ति से जब हमारा लगाव होता है या मोह होता है और वह वस्तु या व्यक्ति हमें नहीं मिलता है या उसका अभाव होता है तब हमें दुख होता है। इसलिए कहा गया नास्ति राग समम दुखम, राग के समान दुख नहीं है। नास्ति त्याग समम सुखम, और त्याग के समान कोई सुख नहीं है। तो जीवन में त्याग अर्थात संतोष की भावना, व्यक्ति अभाव में भी सुखी रह सकता है। कब? जब उसके मन में राग ना हो, वह अब अभाव में भी यदि संतुष्ट रहता है। जैसे हम जानते हैं भारतीय परंपरा में जितने ऋषि मुनि लोग रहे हैं, इन लोगों ने सदैव भौतिकता या भोग विलास से दूर रहकर वन में जाकर उन्होंने तपस्या किया, अर्थात अभाव को उन्होंने स्वीकार किया, मन में उनका संतोष था। इसलिए कहा गया कि नास्ति त्याग समम सुखम, त्याग के समान सुख नहीं है। प्यारे बच्चों, इस श्लोक के जो विभिन्न पद हैं, विभिन्न चरण जो हैं, इन चरणों से संबंधित विभिन्न प्रश्न पूछे जा सकते हैं। कोई भी एक चरण, जैसे नास्ति विद्या समम चक्षुः, इस पद का अर्थ लिखने के लिए कहा जा सकता है। तो आप लिख सकते हैं, विद्या के समान चक्षु या नेत्र नहीं है। नास्ति सत्य समम तपः। इसका अर्थ लिखने के लिए कहा जाए तो सत्य के समान तप नहीं है। नास्ति राग समम दुखम। इसका अर्थ लिखने के लिए कहा जाए तो राग के समान या मोह के समान कोई दुख नहीं है। नास्ति त्याग समम सुखम। इसका अर्थ लिखने के लिए कहा जाए तो नास्ति माने त्याग के समान कोई सुख नहीं है। इस श्लोक से संबंधित विभिन्न वस्तुनिष्ठ प्रश्न भी आजकल परीक्षाओं में पूछे जाते हैं। जैसे नास्ति विद्या समम कह दिया जाए और चार विकल्प आपको दिया जाएगा, चक्षुः, तपः, दुखम और सुखम। अब इसमें से आपका सही उत्तर चयन करना है। तो आप श्लोक को यदि आप भली भांति पढ़े हैं तब निश्चित रूप से उसका उत्तर, इसका उत्तर दे पाएंगे। तो नास्ति विद्या समम चक्षुः। ऐसे प्रश्न पूछा जा सकता है, नास्ति सत्य समम, अब चार विकल्प दे दिया गया, चक्षुः, तपः, दुखम और सुखम। उत्तर क्या होगा? तो नास्ति त्याग समम तपः, ऐसा लिख दीजिए, हो गया। प्रश्न पूछा जा सकता है पुनः, नास्ति राग समम, फिर चार विकल्प दे दिया, चक्षुः, तपः, दुखम, सुखम। उत्तर क्या होगा? नास्ति राग समम दुखम। प्रश्न पूछा जा सकता है, नास्ति त्याग समम, फिर चार विकल्प, चक्षुः, तपः, दुखम, सुखम। क्या होगा उत्तर? उत्तर होगा नास्ति त्याग समम सुखम। तो इस तरह से आप श्लोक से संबंधित जो प्रश्न पूछे जाएंगे इनका उत्तर दे सकते हैं। नेत्रम इति पदस्य पर्याय पदम अस्मिन् श्लोके किम पदम प्रयुक्तम? उत्तर क्या होगा? नेत्रम इति पदस्य पर्याय पदम अस्मिन् श्लोके प्रयुक्त पदम अस्ति चक्षुः। सुखम इति पदस्य विपर्यय पदम अस्मिन् श्लोके किम पदम प्रयुक्तम? उत्तर क्या होगा? तो सुखम इति पदस्य विलोम पदम या विपर्यय पदम अस्मिन् श्लोके प्रयुक्त पदम अस्ति दुखम। तो इस तरह से श्लोक से संबंधित जो विभिन्न प्रश्न पूछे जाएंगे इनका उत्तर दे सकते हैं। तो प्यारे बच्चों, अभी हमने अध्ययन किया पाठ सुभाषितानि। इसके अंतर्गत हमने विभिन्न श्लोकों का अध्ययन किया, उनके जो कठिन शब्द हैं उनको हमने समझा, शब्दार्थ क्या होगा या उस शब्द का निर्माण कैसे हुआ, इसके विषय में हमने चर्चा किया और साथ साथ श्लोकों के जो अर्थ हैं इनको हमने समझने का प्रयास किया।